नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं IBN24 पर। चाहे Karnal के लोग हों, चाहे Haryana के लोग हों या इस देश के लोग हों, सबके लिए एक बड़ी खबर, खुशी की खबर लेकर आई है मोदी सरकार। जी हाँ, यानी कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आम लोगों के लिए एक बड़ा फैसला लिया है और अगर ये फैसला लागू हो जाता है तो देश का हर आदमी, देश का हर शख्स अपने आप को सुरक्षित महसूस करेगा, सुरक्षित महसूस करेगा प्राइवेट अस्पतालों की लूट से, सुरक्षित महसूस करेगा महंगे इलाज से, सुरक्षित महसूस करेगा कि अब उसकी बचत का पैसा इलाज में वेस्ट नहीं होगा। जी हाँ, देश की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार एक बड़ा फैसला लेने जा रही है और वो फैसला है हर शख्स को आयुष्मान कार्ड देने का। जी हाँ, हर शख्स को आयुष्मान कार्ड के तहत 5 लाख रुपए का जो इलाज है वो फ्री देने का फैसला मोदी सरकार ने कर लिया है और इसका, इसका जो नतीजा है वो कभी भी सामने आ सकता है, लेकिन इसके लिए आपको सिर्फ 200 से 300 रुपया एक साल का एक शख्स को देना होगा, जिसके बाद आपका और आपका परिवार, यानी कि आप और आपका परिवार पूरी तरह से किसी भी प्राइवेट, किसी भी सरकारी अस्पताल में 5 लाख रुपए तक का इलाज मुफ्त करवा पाएंगे। अगर ये योजना लागू हो जाती है तो आप सोचिए कि भारत इस पूरे विश्व का सबसे पहला और सबसे बड़ा देश होगा जहां पर 135 करोड़ लोगों का इलाज मुफ्त हो पाएगा सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में। ये खबर इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि हमारे देश के अंदर हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज का जो बिजनेस है वो बहुत ज़्यादा है। अब सवाल ये है कि क्या वो कंपनीज इस योजना के बाद अपना काम कर पाएंगी। सवाल यहां पर यह है कि किस किस शख्स को इसका लाभ मिलेगा। क्या मिडिल क्लास फैमिली, गरीब परिवार के साथ साथ तमाम श्रेणियों के जो लोग हैं, क्या किसी तरह की कोई इसमें कंडीशन, कोई टर्म्स एंड कंडीशन तो नहीं लगाई गई? तो जवाब है कि इसमें कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन नहीं होगी। यानी आपकी जो आय है, पहले आयुष्मान कार्ड के लिए बहुत सारे नियम और शर्तें लगाए गए थे, हालांकि जिन लोगों को पहले से ये कार्ड मिले हुए हैं उनको इसके लिए कोई पैसा नहीं देना होगा, लेकिन जो लोग आयुष्मान कार्ड योजना के तहत अभी तक लाभ पात्र नहीं बन पाए हैं, आयुष्मान कार्ड योजना के तहत अभी तक आयुष्मान कार्ड, अ, का जो लाभ है, जो कार्ड है वो नहीं बनवा पाए हैं, ये योजना सिर्फ उनके लिए होगी। इसके लिए इनकम का कोई भी क्राइटेरिया नहीं होगा। 40 करोड़ लोगों को, जो 40 करोड़ लोग अभी तक ayushmanbharatyojna से नहीं जुड़ पाए हैं, उनको इस योजना के साथ जोड़ा जाएगा। 250 से 300 रुपया प्रति मेंबर आपको इसके लिए चुकाने होंगे हर साल। अगर प्राइवेट कंपनियों से बात करें, सपोज कि आपके परिवार में पांच लोग हैं और पांच लोग हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं प्राइवेट कंपनी से, तो आपको इसके लिए आठ से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये या इससे भी कुछ ज़्यादा अमाउंट पे करना पड़ सकता है। ये एज के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अगर सरकारी योजना की बात करें, आयुष्मान योजना की बात करें, तो आपको इसके लिए मात्र पाँच लोगों के लिए लगभग साढ़े बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये साल के देने होंगे, जो बहुत ज़्यादा नहीं है। इतने पैसे तो एक डॉक्टर ओपीडी की पर्ची काटते हुए ले लेता है। अगर आप सभी लोग एक एक बार भी किसी प्राइवेट अस्पताल में जाएं और यहाँ पर ये बड़ी स्कीम जो भारत सरकार है उसकी जल्द ही लागू हो सकती है। कब तक आएगी इसके बारे में कहना मुश्किल है, लेकिन जो जानकार हैं वो ये बताते हैं कि अगले एक से दो महीने के अंदर भारत सरकार इस योजना को लागू कर सकती है। और अगर ऐसा हो जाता है तो पूरे विश्व में ऐसी योजना लागू करने वाला जो भारत है वो एकमात्र और पहला देश होगा। मेरी आप सभी लोगों से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। आपको ये खबर कैसी लगी, क्या आप इस योजना से जुड़ना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में इसके बारे में ज़रूर बताइए। और पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस लेने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि इससे पहले भी मोदी सरकार ने बारह रुपए में एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, दो लाख रुपए का इंश्योरेंस जो है एक्सीडेंटल आपको दो बारह रुपए में दिया था, और दो लाख रुपए का ही अगर आप सामान्य इंश्योरेंस करवाते हैं तो वो तीन सौ चौबीस रुपये उसके लिए आपको देने पड़ते हैं। उसके बाद जो इस तरह की योजना ये अपने आप में काफ़ी यानी कि महत्वपूर्ण है, क्योंकि देश का हर आदमी टैक्स देता है, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो अमीर हो, चाहे मिडिल क्लास हो। लेकिन मिडिल क्लास कहीं ना कहीं ऐसी योजना से हमेशा दूर रह जाता था, लेकिन अब इनकम का कोई क्राइटेरिया नहीं होगा, किसी तरह की कोई टर्म्स एंड कंडीशन नहीं होगी। किसी भी व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति के पास अगर हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है तो वो अब हेल्थ इंश्योरेंस ले पाएगा, आयुष्मान भारत योजना के तहत हेल्थ इंश्योरेंस ले पाएगा और आपका इलाज किसी भी प्राइवेट और सरकारी अस्पताल में फ्री हो पाएगा। मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।